आज इस वीडियो में बात हम लोग करेंगे हिन्दी व्याकरण की 50 महत्वपूर्ण प्रश्न और साथ ही साथ मैं लघु उत्तरीय प्रश्न भी बताऊंगा जो कि आपके एग्जाम के लिए महत्वपूर्ण है। और वीडियो के अंत में बात करेंगे संक्षेपण की, कैसे लिखना है वो मैं आपको बताऊंगा, जो कि आपके एग्जाम में पाँच अंक के पूछे जाते हैं। तो सबसे पहले बात करेंगे हिन्दी व्याकरण के 50 महत्वपूर्ण प्रश्न। तो एक एक क्वेश्चन को बढ़िया से समझिएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हिन्दी व्याकरण। तो पहला आपका प्रश्न है कि वस्तुओं के नाम को क्या कहते हैं? वस्तुओं के नाम को क्या कहते हैं? आंसर आपका हो जाएगा संज्ञा। दूसरा आपका प्रश्न है कि अर्थ के विचार से संज्ञा के कितने प्रकार हैं? दूसरा आपका प्रश्न, अर्थ के विचार से संज्ञा के कितने प्रकार हैं? तो आंसर आपका हो जाएगा पाँच। कौन कौन? तो देखिए, व्यक्तिवाचक संज्ञा, जातिवाचक संज्ञा, समूहवाचक संज्ञा, द्रव्यवाचक संज्ञा और भाववाचक संज्ञा। तीसरा बात करेंगे पुल्लिंग और स्त्रीलिंग की। देखिए, मैंने हर टॉपिक से आपका क्वेश्चन लिया है, चूंकि तैयारी आपका बढ़िया से हो जाए। बस आप वीडियो को ज़रूर शेयर कीजिएगा, यदि पसंद आए तो लाइक भी कर दीजिएगा और शेयर करना दोस्तों में बिल्कुल नहीं भूलिएगा, क्योंकि देखिए पचास महत्वपूर्ण प्रश्न है और आपके एग्जाम में आने की बहुत ही ज़्यादा संभावना है आपका। तो बात कर रहे हैं क्वेश्चन नंबर थर्ड, पुल्लिंग और स्त्रीलिंग की। देखिए, आम, तोता, सोना, हिमालय, सागर, रुपया, देश, सेनापति, ये आपका क्या है? पुल्लिंग है। आम, तोता, सोना, हिमालय, सागर, रुपया, देश, सेनापति, ये आपका क्या है? पुल्लिंग है। देखिए, इसमें से कई क्वेश्चन आपकी एग्जाम में आए हुए हैं। यदि आप क्वेश्चन बैंक और मॉडल पेपर की प्रैक्टिस कर रहे हैं तो आपको ये बिल्कुल मिले होंगे। क्वेश्चन नंबर फोर, पूर्णिमा, प्रतिज्ञा, अग्नि, पाठशाला, भोजपुरी, खीर, भूख, ये क्या है आपका? स्त्रीलिंग है। कौन कौन? पूर्णिमा, प्रतिज्ञा, अग्नि, पाठशाला, भोजपुरी, खीर और भूख, ये क्या है? स्त्रीलिंग है। तो ये जो मैंने आपको बताया पुल्लिंग स्त्रीलिंग, आप बिल्कुल याद कर जाइएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर फाइव, भारतीय का बहुवचन आपको बताना है, तो आंसर हो जाएगा भारतीयों। क्या हो जाएगा? भारतीयों। क्वेश्चन नंबर सिक्स, हिंदी भाषा में वचन कितने प्रकार के हैं? तो आंसर आपका हो जाएगा दो। हिंदी भाषा में वचन कितने प्रकार के हैं? तो आंसर आपका हो जाएगा दो। देखिए, चूंकि एग्जाम बिल्कुल नज़दीक है तो आप लोग बिल्कुल टेंशन नहीं लीजिएगा। जो भी मैं वीडियो अपलोड कर रहा हूँ बस उसकी प्रैक्टिस ज़रूर कर लीजिएगा, और जो ऑनलाइन आपका टेस्ट हो रहा है शाम साढ़े सात बजे ज़रूर दीजिएगा।
और बिल्कुल टेंशन नहीं लेना है, आपका पेपर बिल्कुल बढ़िया जाएगा, ठीक है। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन की तरफ कि कारक के कितने भेद होते हैं। कारक के कितने भेद होते हैं, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके एग्जाम के लिए। तो आंसर आपका हो जाएगा आठ। कारक के कितने भेद, तो आंसर आपका होगा आठ। क्वेश्चन नंबर एट कह रहा है कि के लिए किस कारक का चिन्ह है, तो आंसर आपका हो जाएगा संप्रदान कारक। क्वेश्चन नंबर नौ, गीता को तेज बुखार है, रेखांकित कारक का नाम बताएं, तो आंसर आपका हो जाएगा संप्रदान कारक। Question number ten, very very important, सर्वनाम के कितने प्रकार हैं, तो आंसर आपका हो जाएगा छः। सर्वनाम के कितने प्रकार हैं, तो आंसर हो जाएगा सिक्स। ग्यारह नंबर आपका प्रश्न कह रहा है कि दिन का विशेषण क्या होगा। ग्यारह नंबर क्वेश्चन आपका कि दिन का विशेषण क्या होगा, तो आंसर आपका हो जाएगा दैनिक। बारह नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि ग्राम का विशेषण क्या होगा, ग्राम, तो आंसर आपका हो जाएगा ग्रामीण। तेरह नंबर, अर्थ का विशेषण क्या होगा, तो आंसर आपका हो जाएगा आर्थिक। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, चौदह, क्रिया मूल किसे कहते हैं, तो आंसर हो जाएगा धातु को। क्रिया मूल किसे कहते हैं, तो आंसर हो जाएगा धातु को। क्वेश्चन नंबर पंद्रह, सकर्मक क्रिया के कितने भेद होते हैं, तो आंसर हो जाएगा तीन। क्वेश्चन नंबर पंद्रह, सकर्मक क्रिया के कितने भेद होते हैं, तो आंसर आपका हो जाएगा तीन। सोलह नंबर, भावसूचक क्रिया के कितने भेद होते हैं, तो आंसर आपका हो जाएगा पाँच। क्वेश्चन नंबर सोलह कह रहा है कि भाव सूचक क्रिया के कितने भेद होते हैं, तो आंसर हो जाएगा पाँच। सत्रह नंबर कह रहा है कि काम का नाम बताने वाले शब्द को क्या कहते हैं। सत्रह नंबर वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, काम का नाम बताने वाले शब्द को क्या कहते हैं, तो आंसर आपका हो जाएगा क्रिया। अठारह नंबर प्रश्न, कृदंत क्रिया के कितने भेद होते हैं, तो आंसर हो जाएगा चार। कृदंत क्रिया के कितने भेद होते हैं, तो आंसर आपका हो जाएगा चार। उन्नीस नंबर प्रश्न देखिए, अनुसरण में कौन सा उपसर्ग है, तो आंसर हो जाएगा अनु। अनुसरण में कौन सा उपसर्ग है, तो आंसर हो जाएगा अनु। बीसवां आपका प्रश्न है कि मूल धातु में कर प्रत्यय लगाकर जो क्रिया बनती है उसे क्या कहते हैं, तो आंसर आपका हो जाएगा पूर्वकालिक क्रिया। क्या कहेंगे, पूर्वकालिक क्रिया। देखिए मूल धातु में कर प्रत्यय लगाकर जो क्रिया बनती है उसे क्या कहते हैं, पूर्वकालिक क्रिया। इक्कीस नंबर प्रश्न आपका है कि विज्ञान में कौन सा उपसर्ग है, तो वी। विज्ञान में कौन सा उपसर्ग है, वी. ट्वेंटी टू, अनचाहा शब्द में निहित उपसर्ग कौन है, तो अन। ट्वेंटी थ्री, स्वाभिमान में उपसर्ग है तो स्व। स्वाभिमान में कौन सा उपसर्ग है, तो स्व।
ट्वेंटी फोर बुराई में कौन सा प्रत्यय है? तो आंसर आपका हो जाएगा आई। देखिए इसमें आपका कंफ्यूजन हो जाएगा तो दीर्घई होता है, ये याद रखिएगा। पढ़ाई में कौन सा प्रत्यय है? तो आई। आपका आ हरसवई दे देगा और आ दीर्घई दे देगा, तो आप कंफ्यूजन में मत आइएगा, दीर्घई आपको बिल्कुल याद हो गया। ट्वेंटी सिक्स हिंदी में कृत प्रत्ययों की संख्या कितनी है? तो आंसर आपका हो जाएगा ट्वेंटी एट। हिंदी में कृत प्रत्ययों की संख्या कितनी है? अट्ठाईस। ट्वेंटी सेवन घुमक्कड़ में कौन सा प्रत्यय है? अक्कड़। घुमक्कड़ में कौन सा प्रत्यय है? तो अक्कड़। ट्वेंटी एट खिलौना में कौन सा प्रत्यय है? तो आंसर हो जाएगा औना। खिलौना में कौन सा प्रत्यय है? तो औना। ट्वेंटी नाइन बड़प्पन में कौन सा प्रत्यय है? तो पन हो जाएगा। बड़प्पन में कौन सा प्रत्यय है? पन। तीस नंबर भुक्खड़ में कौन सा प्रत्यय है? तो आंसर आपका हो जाएगा अक्कड़। थर्टी वन चलती शब्द में कौन सा प्रत्यय है? तो आंसर हो जाएगा ती। अब बात करेंगे संधि विच्छेद की। थर्टी टू पावक का संधि विच्छेद क्या होगा? तो पौ जोर अक। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट आपके एग्जाम के लिए। पावक का संधि विच्छेद तो पौ जोड़ अक। थर्टी थ्री बात करें उच्चारण, उत जोर चारण। देखिए त में आपका हलंत है, उत जोर चारण। पवित्र पो जोर इत्र, पवित्र का कैसे होगा? पो जोर इत्र। निश्चल निह जोर चल। संसार का का हो जाएगा समजोड़ सार। तो देखिए संधि विच्छेद भी आपका वेरी वेरी इंपॉर्टेंट आपके एग्जाम में तीन से चार अंक के पूछे जाते हैं। तो पावक का पौ जोर अक, देखिए पो जोर अक आपका बिल्कुल गलत हो जाएगा, तो पौ जोर अक याद कर लीजिए आप। उच्चारण उत जोर चारण, पवित्र पो जोर इत्र, निश्चल निह जोड़ चल, संसार समजोड़ सार। तो ये आपका हो गया थर्टी थ्री। थर्टी फोर आपका क्वेश्चन है महेश, तो क्या हो जाएगा? महाजोड़ ईस। देखिए इसमें आपका दीर्घई है। सज्जन हो जाएगा सतजोड़ जन, उद्घाटन उतजोड़ घाटन, महेंद्र महाजोड़ इंद्र हरस्वई होता है। ध्यान दीजिएगा, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। नयन ने जोड़न। स्वर संधि के कितने भेद? तो आंसर याद रखिएगा पांच भेद। तो ये आपका हो गया संधि विच्छेद। अब बात करते हैं समास की। तो देखिए पीताम्बर, चक्रपाणि, विश्वम्भर, ये आपका कौन सा समास है? बहुव्रीहि समास, ठीक है। थर्टी सिक्स विद्यार्थी कौन सा समास है? तत्पुरुष समास। थर्टी सेवन आपका है कि सुंदर का पर्यायवाची क्या होगा? तो मनोहर। आप कोई भी याद कर सकते हैं, तो मैंने आपको एक बताया क्या, मनोहर। थर्टी एट आपका कह रहा है कि मुनि का पर्यायवाची क्या होगा? तो अवधूत। थर्टी नाइन आलसी का विलोम क्या होगा? तो परिश्रमी, याद रखिएगा विलोम यहाँ पे बात हो रही है उल्टा शब्द, तो आलसी का विलोम परिश्रमी। चालीस नंबर सबको समान रूप से देखने वाला समदर्शी।
सबको समान रूप से देखने वाला को क्या बोलते हैं? समदर्शी। फोर्टी वन, जो युद्ध में स्थिर रहता है, युधिष्ठिर। फोर्टी टू, जो सुख दुख में एक सा रहे, वितरागी। फोर्टी थ्री, जो बहुत बोलता है उसको क्या बोलेंगे? वाचाल। फोर्टी फोर, अंगूठा चुमना मुहावरा का अर्थ क्या होता है? खुशामद करना। पैंतालीस नंबर आपका है कि अकल का पुतला बहुत बुद्धिमान। अकल का पुतला किसको बोलते हैं? बहुत बुद्धिमान को। Very very important. Forty six, अंक भरना कि क्या होगा आपका मुहावरा? स्नेह करना। फोर्टी सेवन, अंगूठा दिखाना, देने से इनकार करना। फोर्टी एट आपका है कि गाल बजाना, तो क्या हो जाएगा? डींग हाँकना। फोर्टी नाइन, अकल का अंधा मूर्ख होना। पचास नंबर, घुटने टेक देना, हार मानना। देखिए मुहावरा का एक बार फिर से प्रैक्टिस कर लेते हैं। तो सबसे पहले फोर्टी फोर, अंगूठा चुमना मुहावरा का अर्थ क्या होता है? तो खुशामद करना। फोर्टी फाइव, अकल का पुतला बहुत बुद्धिमान। फोर्टी सिक्स, अंक भरना, स्नेह करना। फोर्टी सेवन आपका है अंगूठा दिखाना, देने से इनकार करना। फोर्टी एट, गाल बजाना, डींग हाँकना। फोर्टी नाइन, अकल का अंधा मूर्ख होना। घुटने टेक देना क्या होगा? हार मानना। अब बात करते हैं लघुत्तरीय प्रश्न। देखिए वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, ये तो आपका पूछेगा ही। क्वेश्चन नंबर वन कह रहा है कि संज्ञा और सर्वनाम की परिभाषा याद कर जाइएगा बिल्कुल। दूसरा प्रश्न, उपसर्ग और प्रत्यय में क्या अंतर है। तीसरा आपका है कि संधि और समास में क्या अंतर है। चौथा है कि शब्द और वाक्य में क्या अंतर है। और पांचवा आपका है कि कारक किसे कहते हैं, इसके कितने भेद होते हैं। देखिए इसमें से दो का तो चांस बिल्कुल बनता है, तो आप इस पांच क्वेश्चन की प्रैक्टिस आप जरूर कर लीजिएगा कि संज्ञा और सर्वनाम में क्या अंतर है, उपसर्ग और प्रत्यय की परिभाषा, संधि और समास में क्या अंतर है, शब्द और वाक्य में क्या अंतर है, कारक किसे कहते हैं, इसके कितने भेद होते हैं। अब बात करते हैं कि संक्षेपण, देखिए आपका हिंदी में भी है और इंग्लिश में भी है, तो दस अंक की बात है, इसको बढ़िया से समझते हैं। देखिए किसी भी विचार को अभिव्यक्त करने की दो शैलियां हैं। किसी भी विचार को अभिव्यक्त करने की कितनी शैली? दो शैली। पहला आपका व्यास शैली और दूसरा समास शैली। किसी भी विचार को अभिव्यक्त करने की दो शैलियां हैं, पहला आपका व्यास शैली और दूसरा समास शैली। जब किसी विचार को बढ़ा चढ़ाकर स्पष्टता के साथ विस्तार पूर्वक व्यक्त करते हैं तो वह व्यास शैली कहलाता है। जब किसी विचार को बढ़ा चढ़ाकर स्पष्टता के साथ विस्तार पूर्वक व्यक्त करते हैं तो वह व्यास शैली कहलाता है। अब बात करते हैं समास शैली की। जब किसी विचार को थोड़े से शब्दों में व्यक्त किया जाता है तो हम लोग समास शैली का प्रयोग करते हैं। और नोट वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, संक्षेपण अभिव्यक्ति की समास शैली है क्योंकि इसको छोटा रूप में लिखा जाता है।
देखिए, किसी भी विचार को व्यक्त करने के लिए दो तरीका है, एक तो आपका विस्तार पूर्वक व्यास शैली और संक्षेप में बताना समास शैली। तो संक्षेपण किसमें आएगा आपका? समास शैली में आएगा। संक्षेपण करने का नियम वेरी वेरी इंपॉर्टेंट हिंदी और इंग्लिश दोनों के लिए। देखिए, संक्षेपण जो है वो पैसेज का छोटा भाई है। पैसेज में आपका क्वेश्चन रहेगा, इसमें आपका क्वेश्चन नहीं रहता है। तो सबसे पहले गिन लीजिएगा पूरे पैसेज को कि वो कितने शब्द का है। उसके बाद उस पूरे शब्द में तीन से भाग दीजिएगा। कितने से भाग देना है? तीन से। जितना भी आपका क्वोशंट यानी कि भागफल आएगा, अब उस पैसेज को वो तीसरा भाग में लिखना है, दो चार आगे पीछे हो सकता है। तो ध्यान से सुनिए, सबसे पहले क्या कीजिएगा, पूरे पैसेज को काउंट कर लीजिएगा, तीन से भाग दीजिएगा और जितना भागफल आएगा अब उस पैसेज को आपको लिखना है। और अच्छी तरह से पढ़ लीजिएगा क्योंकि उससे हेडिंग आपको देना है, हिंदी में शीर्षक देना है, इंग्लिश में हेडिंग देना है। तो शीर्षक दे दीजिएगा हिंदी में, जो भी उसके पैसेज का आप पढ़िएगा तो एक हेडिंग आपको देना है, तो हेडिंग में शीर्षक दे दीजिएगा, हेडिंग दे दीजिएगा। अब उस पैसेज को आपको जितना भागफल आया है उतना में लिखना है। तो दो से तीन बार पढ़ लीजिएगा संक्षेपण को और उसका वन बाई थर्ड आपको लिखना है। अंत में दाहिने साइड कॉर्नर में क्या लिखिएगा, आपका कुल संक्षेपण लिख लीजिएगा और उसके नीचे क्या लिखिएगा, संक्षेपण। ठीक है, तो ये आपका हो गया संक्षेपण क्या है, संक्षेपण लिखने का तरीका। संक्षेपण कैसे लिखेंगे, सबसे पहले पूरे पैसेज को गिन लेना है, उसके बाद तीन से भाग दे दीजिएगा, उसके बाद पैसेज को बढ़िया से पढ़ के एक हेडिंग दे दीजिएगा और उसमें से इंपॉर्टेंट लाइन लिख लीजिएगा। जितना आपका भागफल आएगा उतना अपना मैच कर लीजिएगा। तो ये आपका हो गया संक्षेपण। किसी भी विचार को व्यक्त करने की कितनी शैलियां हैं, तो दो शैलियां हैं, व्यास शैली और समास शैली। संक्षेपण किस में आएगा आपका, समास शैली में। तो ये आपका हो गया पचास इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हिन्दी व्याकरण का। और पांच इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मैंने आपको बताया, संज्ञा और सर्वनाम, उपसर्ग और प्रत्यय, संधि और समास, शब्द और वाक्य और कारक और संक्षेपण। तो आप इस वीडियो को ज़रूर एक बार फिर से एग्जाम देने से पहले देख लीजिएगा। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके एग्जाम के लिए, और अपने दोस्तों में ज़रूर शेयर कीजिएगा। ओके, धन्यवाद।